देखिए, JAC Board CLASS-12 साइंस में जियोलॉजी का most very very important MCQ question answer को, जो आपके क्लास 12 जैक बोर्ड में होने वाले कल 12 अप्रैल जियोलॉजी एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी। यानी अभी हम लोग जियोलॉजी का most very very important objective question answer को पढ़ेंगे कल के एग्जाम के लिए। क्वेश्चन नंबर एक से देखिए। क्वेश्चन नंबर एक, पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? भूपर्पटी कहते हैं। एक का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। पृथ्वी की सतह की सबसे ऊपरी परत को भूपर्पटी कहते हैं। एक का सही उत्तर सी होगा, भूपर्पटी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर दो। क्वेश्चन नंबर दो को देखिए, पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को क्या कहा जाता है? पृथ्वी की सबसे बाहरी परत को पपड़ी कहा जाता है। दो का सही उत्तर बी होगा, पपड़ी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर तीन को देखिए, पृथ्वी के भीतर की सबसे ऊपरी सतह जिसे कहा जाता है, जिसमें गहराई की गड़बड़ के कारण भूस्पंद आते हैं। उत्तर होगा भूपर्पटी। तीन का सही उत्तर डी होगा, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा भूपर्पटी। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार को देखिए, पृथ्वी की भूपर्पटी के प्रत्येक टुकड़े को क्या कहते हैं? प्लेट कहते हैं। पृथ्वी की भूपर्पटी के प्रत्येक टुकड़े को प्लेट कहते हैं। चार का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। चार का सही आंसर बी होगा, बी प्लेट। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच। क्वेश्चन नंबर पाँच को समझिए, अधिकांश भूपर्पटी किस सेल से बनी होती है? अधिकांश भूपर्पटी किस सेल से बनी है? आंसर होगा ऑप्शन ए, आग्नेय सेल से। अधिकांश भूपर्पटी आग्नेय सेल से बनी है। पाँच का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। पाँच का सही उत्तर ए होगा, ए। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर छः। क्वेश्चन नंबर छः को समझिए, पृथ्वी की सतह पर सेलों के टूटने से कौन सी क्रिया होती है? पृथ्वी की सतह पर सेलों के टूटने से अपक्षय, अपक्षय की प्रक्रिया होती है। अपक्षय की प्रक्रिया होती है। छः का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। छः का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। पृथ्वी की सतह पर सेलों के टूटने से अपक्षय की प्रक्रिया होती है। छः का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा।
आगे देखिए question number seven, question number seven को समझिए। भूपर्पटी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में से कौन सा एक सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? ऑप्शन ए ऑक्सीजन। भूपर्पटी में पृथ्वी पर द्रव्यमान प्रतिशत के रूप में से सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व ऑक्सीजन है। सात का सही आंसर ऑप्शन ए होगा। सात का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। आगे देखिए question number eight, question number eight को समझिए। निम्नलिखित में से कौन सा धातु पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? इनमें से कौन सा धातु पृथ्वी की भूपर्पटी में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? उत्तर होगा ऑप्शन डी एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम धातु पृथ्वी की भूपर्पटी में सतह में सबसे प्रचुर मात्रा में पाया जाने वाला धातु होता है। आठ का सही उत्तर ऑप्शन डी होगा। आगे देखिए question number nine, question number नौ को समझिए। पृथ्वी की पपड़ी में मुख्य रूप से कौन शामिल है? पृथ्वी की पपड़ी में मुख्य रूप से सिलिका, ऑप्शन सी सिलिका शामिल है। नाइन का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। आगे देखिए question number ten, question number ten को समझिए। पृथ्वी की पपड़ी का प्रमुख अंश मुख्य रूप से किससे गठित होता है? पृथ्वी की पपड़ी का मुख्य अंश किससे बनता है? उत्तर होगा ऑक्सीजन और सिलिकॉन। ऑक्सीजन और सिलिकॉन से ही सिलिका बनता है, ठीक है, एस आई ओ टू। दस का सही उत्तर होगा ऑक्सीजन और सिलिकॉन, यानी ऑप्शन बी, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। ऑक्सीजन और सिलिकॉन से सिलिका बनता है जो पृथ्वी की पपड़ी का प्रमुख अंश होता है, ठीक है। दस का सही उत्तर ऑप्शन बी होगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह को समझिए। पृथ्वी की पपड़ी में यानी सतह में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धातु कौन सा है? एल्यूमिनियम। पृथ्वी की सतह में, सरफेस में, पपड़ी में सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला धातु एल्यूमिनियम होता है। ग्यारह का सही उत्तर ऑप्शन सी होगा। ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन सी होगा।
आगे देखिए अंतिम प्रश्न बारह, बारह नंबर अंतिम प्रश्न को देखिए। पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है मेंटल में। पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है मेंटल में। बारह का सही उत्तर ऑप्शन ए होगा। बारह का सही आंसर ऑप्शन ए होगा। मेंटल में पृथ्वी का सर्वाधिक आयतन और द्रव्यमान पाया जाता है। बारह का राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। तो चलिए अभी हम लोग क्लास बारह जियोलॉजी में most very very important twelfth MCQ यानी ऑब्जेक्टिव प्रश्नों को देखें, जो आपके जैक बोर्ड क्लास बारह यानी कल बारह अप्रैल एग्जाम के लिए वरदान साबित होगी। मिलेंगे फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू.